नमस्कार, गुरुग्रामप्लस पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। आपको बता दें कि गुरुग्राम के सोहना में DTP RS BHAAT की टीम पर हमला हुआ है, जिसमें JCB के कई ड्राइवरों को भी चोट आई है और कई पुलिसकर्मी भी घायल बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि लगातार DTP RS BHAAT सरकार के आदेश अनुसार अवैध कब्जों, अवैध कॉलोनियों, अवैध मकानों पर तोड़फोड़ करते रहे हैं, अपना पीला पंजा चलाते रहे हैं। फिलहाल पुलिस ने मौके से कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। मौके पर मौजूद DTP RS BHAAT का कहना है कि ये तोड़फोड़ बिल्डरों द्वारा ही कराई गई है। बिल्डर गरीब लोगों के साथ धोखाधड़ी करते हैं और उन्हें बहला फुसलाकर सपने दिखाते हैं, बाद में उन सपनों को तोड़ देते हैं। आपको बता दें कि DTP RS BHAAT लगातार पिछले कई महीनों से अवैध कॉलोनियों को तुड़वाने के लिए अपना पीला पंजा चलाते रहे हैं, जिसके बाद ही अभी सोहना में उन पर हमला भी हुआ है। देखिए वीडियो।
Kadarpur एरिया है, इसमें लगभग 5 से 10 एकड़ में ये कॉलोनी काटी जा रही थी और फ्रेश कंस्ट्रक्शन या तो लॉकडाउन में की गई है या अभी भी construction first floor second floor पर चल रही थी। और जैसे हमने कार्रवाई अभी शुरू ही की थी, अभी डीपीसी लेवल पर ही तोड़ रहे थे, लोगों ने जो कॉलोनी काट रहे हैं उनके रिश्तेदारों ने पथराव किया, पुलिस के ऊपर भी JCB का हमारा बंदा काफ़ी उसको नुकसान हुआ है, हॉस्पिटलाइज्ड भी है। और हमने फिर भी आगे कार्रवाई जारी रखी है। और अगर ऐसी हमारी कार्रवाई को बंदिश बनाने के लिए या रोकने के लिए लोग कुछ भी करेंगे, ये हमारे पर कोई असर नहीं करेगा और हम ऐसी कार्रवाई जारी रखेंगे। धन्यवाद।
आपको बता दें कि डीटीपी पर 100 से ज़्यादा लोगों ने हमला किया था। साथ ही JCB के शीशे भी तोड़ दिए गए। JCB के ड्राइवरों का फ़ोन भी लोगों ने तोड़ दिया। डीसीपी व पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे। Kadarpur में डीटीपी पर यह हमला हुआ है। डीटीपी पर जानलेवा हमला किया गया। आरोपियों को पुलिस ने मौके पर गिरफ्तार भी किया, लेकिन कुछ लोग इनमें से बचकर फरार भी हो गए।
गुरुग्राम की हर छोटी बड़ी खबर के लिए YouTube पर सब्सक्राइब करें गुरुग्रामप्लस और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। और हां, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप हमें कॉल और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है 9643107600।